बच्चों, कैसे हैं आप सब? चलिए आज हम अपना नया टॉपिक देखेंगे। क्या है? अब unitconversion का डर होगा ख़त्म। आज हम एक ऐसी ट्रिक सीखेंगे कि जिससे unitconversion बहुत इजी हो जाएगा। हमने थर्मोडायनेमिक्स में, है ना, और कई सारे चैप्टर्स ऐसे हैं, काइनेटिक्स हो गया, ये सारे चैप्टर ऐसे हैं जिसमें unitconversion बहुत अक्सर आता ही रहता है, ठीक है ना। कभी कभार इक्विलिब्रियम में भी आ जाता है unitconversion, तो वहाँ पर हमें बहुत प्रॉब्लम होती है। हम किसी और यूनिट में आंसर निकाल आते हैं, यूनिट किसी और में पूछा होता है, और फिर गैसियस स्टेट में भी बहुत सारे वो आर की वैल्यूज़ होती हैं, eight point three one four, zero point zero eight two one, one point nine eight, पता नहीं क्या क्या होता है ना। तो सब बहुत कन्फ्यूज़न करता है, kilometre, metre, decimetre, centimetre, millilitre, centimetre cube, decimetre cube, decametre cube, ये सब मतलब क्या है, किसका कैसे कन्वर्जन होता है, ये सब बहुत परेशान करता है। तो आज कुछ ऐसी ट्रिक्स देखेंगे जिनसे ये सारी परेशानियाँ दूर हो जाएंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला है हमारा जो हम बचपन में पढ़ा करते थे, क्या? Kilo, hecto, deca, metre, deci, centi, milli, है ना। तो चलो देखते हैं इसको कैसे याद रखना है। सबसे पहले ऐसे समझो, ऊपर से नीचे जाने पर हम टेन से मल्टीप्लाई करेंगे और नीचे से ऊपर जाने पर हम टेन से डिवाइड कर देंगे, ठीक है। मतलब अगर मुझे किलोमीटर से मीटर में आना है तो मैं क्या करूँगा, एक दो तीन, तीन बार उतरा मैं नीचे, मतलब मैं तीन बार टेन से मल्टीप्लाई करूंगा तो कितना हो जाएगा, थाउजेंड। इसीलिए एक किलोमीटर में कितने होते हैं, थाउजेंड मीटर होते हैं। अगर मुझे मीटर से सेंटी में जाना है तो क्या करूंगा, एक दो, दो बार उतरा, मतलब दो बार टेन का मल्टीप्लाई, मतलब हंड्रेड सेंटीमीटर एक मीटर में, ठीक है। सेंटीमीटर से मिलीलीटर में जाना है तो क्या करूंगा, एक बार उतरा सेंटीमीटर से मिलीमीटर में, तो क्या होगा, एक सेंटीमीटर में टेन मिलीमीटर। अगर मुझे डेकामीटर से डेसीमीटर में जाना है तो हंड्रेड डेसीमीटर, वन डेकामीटर में हंड्रेड डेसीमीटर, ठीक है। तो इतना समझ में आ गया, लेकिन ये तो मुझे पता था, ठीक है ना, मुझे तो यही नहीं याद रहता था कि किलो कहाँ पर है, हेक्टो कहाँ पर है, मीटर कहाँ पे है, सेंटी कहाँ पर है। तो उसके लिए ये ट्रिक है। क्या, कल हम दिल्ली में दो चोरों से मिले, बस आपको इतना याद रखना और आपके सारे क्वेश्चन बन जाएंगे। कैसे, कल बोले तो किलो, मतलब के से कल और के से किलो, हम मतलब हेक्टो, दिल्ली मतलब डेका, मे मतलब मीटर, दो चोरों मतलब डेसी, से मतलब सेंटी और मिले मतलब मिली, ठीक है। लेकिन अब सर डेका और डेसी और दिल्ली और दो चोरों, अब पता क्या चलेगा कौन सा ऊपर है कौन सा नीचे है। तो देखो दिल्ली बड़ी है, दो चोर बड़े हैं, दिल्ली बड़ी है, है ना। और डेका और डेसी में कौन सा बड़ा है, डेका बड़ा है। तो ऑब्वियस सी बात है, जो बड़ा है वो बड़े के साथ जाएगा, जो छोटा है वो छोटे के साथ जाएगा, बस इतना ही था। कल हम दिल्ली में दो चोरों से मिले, ठीक है। अब ये सारे लेंथ के जितने भी पैरामीटर्स हैं इन सब का unitconversion आप कर पाएंगे। नेक्स्ट समझते हैं।
ये आ गया मेरा प्रेशर का कन्वर्जन। प्रेशर में मैं तीन चार यूनिट पढ़ता हूँ ना, एटीएम पढ़ता हूँ, पास्कल पढ़ता हूँ, पास्कल मेरी ऐसा यूनिट हो गई, एम एम एच जी में भी देखते हैं हम जब हम मर्क्यूरिक प्रेशर देखते हैं, ठीक है ना, कैपिलरी वगैरह में टॉर भी देखते हैं, बार भी देखते हैं, ठीक है ना। तो बस उन्हीं सबका कन्वर्जन हम सीख लेते हैं। देखो सबसे पहले ये थर्मोडायनेमिक्स में ये यूनिट्स बहुत काम आएंगे। थर्मोडायनेमिक्स में अक्सर प्रेशर आपको कभी एटीएम में दे देगा, कभी पास्कल में दे देगा, फिर उसके बाद वॉल्यूम भी उसी हिसाब से लगाओ, उसके बाद आर की वैल्यू भी उसी हिसाब से लगाओ, बड़ा कंफ्यूजन होता है। तो इसलिए आपको ये सारी वैल्यूज़ तो याद रखनी पड़ेंगी, इसके लिए कोई ट्रिक नहीं है, ठीक है ना। आप चाहे कैसे भी याद करो इनको, वैसे ये ज़्यादा कठिन भी नहीं है। ऊपर की दो देखने में कठिन लग रही है, बाकी नीचे की तो सेम है, और ऊपर की दो भी सेम ही है, बस पॉइंट का अंतर है, उसमें डेसिमल है, एक में डेसिमल नहीं है। चलो देखो, देखते हैं क्या है। सबसे पहले वन ए टी एम में one point zero one three two five bar होता है, ठीक है। वन ए टी एम में one zero one three two five pascal होते हैं, वन ए टी एम में seven sixty M M H G होते हैं, और वन ए टी एम में ही सेवन सिक्सटी टॉर होते हैं, ठीक है। मतलब सेवन सिक्सटी टॉर भी वन ए टी एम के बराबर है, सेवन सिक्सटी एम एम भी वन ए टी एम के बराबर है, मतलब seven sixty torr is equal to seven sixty M M H G. ये सब तो हम समझ ही सकते हैं ना, इतना मैथमेटिक्स हमें आता है। तो अब मुझसे किसी ने कहा कि एक पास्कल में बताओ कितने एम एम एच जी होंगे, ठीक है, तो मैं क्या करूंगा, मुझे मालूम है कि one zero one three two five pascal is equal to seven sixty M M H G, तो one pascal is equal to seven sixty upon one zero one three two five, ठीक है। सिंपल सा है यूनिटरी मेथड के, एक रुपए के दो केले आते हैं तो दो रुपए के कितने केले आएंगे, चार केले आएंगे। तो बस ऐसे जो नॉर्मली हम पहले करते थे बचपन में, ऐसे ही करना है, ठीक है। अगर किसी ने मुझसे पूछ लिया कि बताओ, अ, ट्वेंटी फाइव बार में कितने टॉर होंगे, ठीक है, तो मुझे ये मालूम है कि one point zero one three two five bar में सेवन सिक्सटी टॉर होते हैं, तो एक बार में कितने हो जाएंगे, seven sixty upon one point zero one three two five, ठीक है। तो ट्वेंटी फाइव बार में कितने हो जाएंगे, twenty five into seven sixty upon one zero one point zero one three two five, ठीक है, इतना ही था। नेक्स्ट, अगर मुझसे पूछा जाए कि एक बार में कितने पास्कल, तो मुझे पता है कि इतने बार में इतने पास्कल होते हैं, तो एक बार में कितने होंगे, इसका डिवाइड इसमें कर दो तो क्या हो जाएगा, जब इसमें इसका डिवाइड करेंगे तो वैल्यू तो सेम है लेकिन पॉइंट्स हैं, तो ten to the power five pascal आ जाएगा। तो एक बार में ten to the power five pascal होते हैं, ठीक है। बस आपको ये वैल्यूज़ याद रखनी है, बहुत सिंपल है unit conversion, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं एसटीपी और NTP, standard temperature and pressure और नॉर्मल टेम्परेचर एंड प्रेशर। ये चीज़ें आपको मोल्स और गैसियस में बहुत घेरती हैं, ठीक है ना। वो आपसे कह देगा कि स्टैंडर्ड टेम्परेचर प्रेशर पर इतने मोल्स इस गैस के थे, आर की वैल्यू आपको पता ही है, ठीक है, प्रेशर दे देगा, कुछ वॉल्यूम दे देगा, कह देगा टेम्परेचर निकाल दो, कुछ भी मतलब बोल देगा ऐसे करके वो आपसे, ठीक है ना। तो आपको पता होना चाहिए कि स्टैंडर्ड टेम्परेचर प्रेशर पर इसकी कितनी, किसकी वैल्यू क्या होती है, है ना। तो स्टैंडर्ड टेम्परेचर एंड प्रेशर पर जो मेरा टेम्परेचर होता है वो होता है जीरो डिग्री सेल्सियस, मतलब टू सेवेंटी थ्री केल्विन, ठीक है।
और जो मेरा प्रेशर होता है वो अब वन बार होने लगा है। पहले वही प्रेशर मैं वन एटीएम लेता था, ठीक है, लेकिन अब ये यूनिट चेंज हो चुकी है, अब हम वन बार लेते हैं। तो प्रेशर को वन बार लेकर और टेम्परेचर को 273.15 लेकर जब हम वॉल्यूम निकालते हैं तो वो आता है 22.7 लीटर, ठीक है। ये आप कैलकुलेशन आपको करने की जरूरत नहीं, मैं आपको डायरेक्ट आंसर दे रहा हूँ, ठीक है ना। वॉल्यूम आता है 22.7 लीटर, लेकिन हम आज भी प्रेशर को 1 एटीएम मान के जो वॉल्यूम आता था उसी को कैलकुलेशन में यूज करते हैं, और वो वॉल्यूम है मेरा 22.4 लीटर, ठीक है ना। हम बोलते हैं ना एक मोल में किसी का कितना वॉल्यूम होगा, 22.4 लीटर, तो वो हम क्या बोलते हैं, स्टैंडर्ड टेम्परेचर प्रेशर पर ही मानकर बोलते हैं, और हम 1 एटीएम के हिसाब से बोलते हैं, ठीक है। तो एग्जाम में अगर आपसे स्टैंडर्ड टेम्परेचर एंड प्रेशर बोला जाए तो आप प्रेशर की वैल्यू तो वन बार बोलेंगे, लेकिन वॉल्यूम की वैल्यू आप वन एटीएम के हिसाब से जो आती है वो 22.4 बोलेंगे। लेकिन अगर किसी इंटरव्यू वगैरह में पूछ लिया जाए तो आप उसको साफ साफ क्लियर कर देंगे कि सर देखिए प्रेशर वन बार के हिसाब से वॉल्यूम की वैल्यू 22.7 होनी चाहिए, लेकिन आज भी हम कैलकुलेशन में 22.4 लीटर लेते हैं क्योंकि एनसीईआरटी में भी यही ली गई है, ठीक है। एट एनटीपी, एनटीपी बोले तो normal temperature and pressure. Normal temperature कौन सा होता है? हमारा रूम टेम्परेचर जो आजकल चल रहा होता है, है ना, वो कितना है, T equals to twenty five degree Celsius, मतलब 298 केल्विन, है ना। और प्रेशर कितना है, 1 एटीएम, यहाँ पर प्रेशर 1 एटीएम ही है। और ऐसे टाइम पर जो वॉल्यूम कैलकुलेट करके आता है वो आता है 24.4 लीटर, ठीक है। तो ये दोनों टर्म्स बहुत अच्छे से याद कर लीजिएगा। एग्जाम में आपको ऐसे ही दे दिया जाता है एट एसटीपी, अब वो तो आपसे मान के चलता है कि आपको एसटीपी पर प्रेशर, टेम्परेचर, वॉल्यूम ये सब चीज़ें तो पता होंगी, तो वो तीन टर्म्स तो गायब ही कर देता है आपके पास से, है ना। और आप भटकते रहते हो कि अभी इसमें टेम्परेचर तो दिया नहीं है और प्रेशर तो दिया नहीं है, मैं कौन सा फॉर्मूला लगाऊँ, क्या करूँ, समझ ही नहीं आ रहा। तो यही बात है। तो एसटीपी पे क्या होगा, टेम्परेचर मेरा 273 केल्विन, प्रेशर वन बार, लेकिन वॉल्यूम मैं क्या लूँगा 22.4 लीटर। एनटीपी पर टेम्परेचर मेरा 298 केल्विन, प्रेशर मेरा 1 एटीएम, लेकिन मैं वॉल्यूम लूँगा 24.4 litre. Next, very good, R universal gas constant, ठीक है ना। इसकी तीन वैल्यूज होती हैं, तीनों वैल्यू लिखी हुई हैं। जब मैंने आपको प्रेशर एटीएम में दिया और वॉल्यूम लीटर में दिया, दोनों चीज़ें समझ लेना। अगर मेरा प्रेशर एटीएम में है और वॉल्यूम लीटर में है तो मैं आर की वैल्यू लगाऊंगा 0.0821 लीटर एटीएम पर मोल केल्विन, ठीक है। क्या लगाऊंगा, 0.0821 लीटर एटीएम पर मोल पर केल्विन, ठीक है। देखो आपको जब भी आप न्यूमेरिकल्स कर रहे होते हो तो आपको एक बात का ध्यान रखना चाहिए, आप जो भी वैल्यू लिख रहे हो उसके सामने उसकी यूनिट भी लिखो, और जैसे आप नंबर से नंबर काटते हो वैसे ही यूनिट से यूनिट काटते चलो। इससे आपको इस बात का आइडिया रहेगा कि मेरी कौन सी यूनिट लास्ट में बच रही है। हम अक्सर न्यूमेरिकल सॉल्व कर देते हैं और लास्ट में आके हमें यूनिट नहीं समझ में आती हम क्या लिखें। वो इसलिए क्योंकि हम numerical के साथ ही यूनिट को लिखते हुए नहीं चलते हैं। जब आप यूनिट साथ में लिखते हुए चलेंगे ना तो आपको दिखेगा, सपोज आपने ऊपर लिख दिया एटीएम और नीचे लिखा हुआ है पास्कल, तो आपको दिख जाएगा यार मैंने पास्कल को या तो मैं एटीएम में चेंज कर लूँ या फिर मैं ऊपर वाले एटीएम को पास्कल में चेंज कर लूँ, तभी तो मेरा या तो एटीएम से एटीएम कटेगा या फिर पास्कल से पास्कल कटेगा। और जब आप चेंज करेंगे तो उसका जो कन्वर्जन फैक्टर होगा उसको आप वहीं पर मल्टीप्लाई कर देंगे, तो इससे आपकी वैल्यू भी गलत नहीं आएगी। इसीलिए हमारी वैल्यू गलत आ जाती है, हम कॉन्फिडेंट होके आते हैं कि हाँ हमारा आंसर सही है और वो आंसर बाद में गलत निकलता है। आता हुआ क्वेश्चन केवल एक यूनिट की छोटी सी गलती की वजह से मेरा गलत हो जाता है। तो इस बात को हमेशा ध्यान रखना है। जब भी प्रेशर मेरा गैसेस स्टेट में ये बहुत मिलेगा, ठीक है ना, P V equals to N R T लगाओगे, प्रेशर आपको एटीएम में दे देगा वो, और वॉल्यूम आपको सपोज लीटर में दे देगा, है ना, तो फिर आर की वैल्यू कौन सी लगेगी, zero point zero eight eight two one litre A T M पर मोल पर केल्विन। लेकिन अगर मेरा प्रेशर दिया गया है किसमें, पास्कल में, है ना, और जो मेरा वॉल्यूम है वो भी ऐसा यूनिट में दिया गया है, तो क्या होगा, eight point three one four joule per mole per kelvin, ठीक है। और अगर मेरा कैलोरी में अगर मुझे आर की वैल्यू बतानी है तो वो क्या होगी, अगर किसी ने मुझसे कह दिया कि क्या कहते हैं मुझे तो कैलोरी में आंसर चाहिए, है ना, तो मैं क्या करूँगा, one point nine eight calorie per mole per kelvin, ठीक है। आर की वैल्यू क्या लगाऊंगा, one point nine eight calorie per mole per kelvin, ठीक है। तो ये तीन यूनिट थी, है ना। अब सपोज मुझे आर की वैल्यू कैलोरी में पता है, अब मुझे उसको जूल में चेंज करना है, तो मैं क्या करूँगा, तो उसका कन्वर्जन ये रहा, one calorie is equals to four point one eight joule, ठीक है, one calorie is equals to four point one eight joule. अब लास्ट बचता है एक, क्या कि अगर मेरे को सपोज कभी कभार मुझे पता है वो खेल जाता है, वो क्या करता है, मुझे वॉल्यूम लीटर में नहीं देगा, वो लिख देगा डेकामीटर क्यूब। अब समझते रहो आप, अब वो मिलीलीटर है, लीटर है, या फिर हेक्टोलीटर है, किलोलीटर है, जो भी होते हो, ठीक है ना, तो वो क्या है अब आपकी वो आप पे छोड़ देगा। तो उसके लिए आपको क्या याद रखना है, केवल एक चीज़, क्या, वन क्यूबिक सेंटीमीटर, मतलब one centimetre cube is equals to one millilitre, बस इतना ही याद रखना है। One cubic centimetre is equals to one millilitre. अब आपसे कहा गया कि वन लीटर में कितने सेंटीमीटर क्यूब होते हैं, तो आपको कुछ नहीं करना है, क्या करना है, वन मिलीलीटर में मुझे लीटर तो मालूम ही है ना, कितना हो गया, ten to the power minus three litre, और यहाँ पर क्या है, वन सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है, तो एक लीटर में कितने हो जाएंगे, ten to the power three centimetre cube, ठीक है। इसको मैं सिंपली नीचे ले गया डिनोमिनेटर में, सिंपल मैथमेटिक्स थी।
ठीक है। अब आपको सपोज इसको डेसीमीटर क्यूब में चेंज करना हो तो मैंने वो पढ़ाई है अभी कि कल हम दिल्ली में दो चोरों से मिले, तो दो चोरों, ठीक है, तो दो चोरों है ना, मतलब सेंटीमीटर में ten to the power minus ten, sorry ten to the power minus one, मतलब एक सेंटीमीटर में, अब मैं ऊपर जा रहा हूं ना तो मैं क्या करूंगा, डिवाइड करूंगा, वन बाई टेन डेसीमीटर होते हैं, या फिर वन डेसीमीटर में टेन सेंटीमीटर होते हैं। तो फिर मैं क्या करूंगा, वन क्यूबिक सेंटीमीटर बोला है तो मतलब यहाँ पर सेंटीमीटर का क्यूब है, तो यहाँ पर भी मैं क्या कर दूंगा, इसका क्यूब कर दूंगा, तो one upon thousand decimetre cube हो गए, और थाउजेंड को मैं इधर पहुंचा दूंगा, ठीक है। तो इसीलिए आता है कि one thousand, one decimetre cube में कितने होते हैं, एक लीटर होता है, ठीक है ना, और वन सेंटीमीटर क्यूब में वन मिलीलीटर। तो आप केवल एक पकड़ लो, कोई सा भी पकड़ लो, चाहे one decimetre cube is equals to one litre ले लो, या फिर one centimetre cube is equals to one millilitre ले लो। मुझे one centimetre cube is equals to one millilitre अच्छा लगता है, मैंने इसको ले लिया, ठीक है ना। और इसके बाद मैं सारे कन्वर्जन बहुत आसानी से कर सकता हूँ, ठीक है। तो केमिस्ट्री में केवल इतने ही कन्वर्जन यूज़ होते हैं। मैंने आपको सारे चैप्टर में जितने भी कन्वर्जन्स यूज़ होते हैं मोटे-मोटे तौर पर मैंने आपको सारे बता दिए। ये वाला जो कन्वर्जन है वो आपको मोल कॉन्सेप्ट में मिल जाएगा। ये वाला कन्वर्जन आपको थर्मोडायनेमिक्स में भर भर के दिखेगा। कोई भी क्वेश्चन बिना इस कन्वर्जन के सॉल्व भी नहीं हो पाएगा। हर क्वेश्चन में वो कहीं ना कहीं लास्ट में एक तो लगा ही देता है कि या तो वो प्रेशर चेंज कर देगा, या वो वॉल्यूम चेंज कर देगा, या वो टेम्परेचर चेंज कर देगा, कुछ ना कुछ करता ही है, ठीक है ना। ये वाला आपका नॉर्मल है, ये आपको हर चैप्टर में कभी भी इंटर कन्वर्ट करने में यूज़ हो जाएगा, जैसे वॉल्यूम में हुआ था अभी, ठीक है। और ये वाला जो है वो गैशियस में आपको भर भर के मिलेगा, ठीक है। तो बस इतना ही था unit conversion, बहुत सिंपल था, बस आपको वैल्यूज़ याद होनी चाहिए। और वो जो किलो हेक्टो आप भूल जाते थे तो उसकी मैंने आपको ट्रिक बता दी, कल हम दिल्ली में दो चोरों से मिले, ठीक है ना। तो बस इतना ही है unit conversion. इन वैल्यूज़ को याद कर लीजिए और इनको अप्लाई करके देखिएगा, जहाँ प्रॉब्लम आए वहाँ पे मुझे कमेंट बॉक्स में सेंड कर दीजिएगा, मैं आपको आंसर बता दूंगा, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे कुछ नए कॉन्सेप्ट के साथ, तब तक के लिए गुड बाय बच्चों।